हेलो बच्चों, मैं Sharda Thanvi आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। चलिए आज हम करते हैं class 10th में सूरदास का जो पद है, इनके इसके अंतर्गत एक एक पद के मैं आपको पद से संबंधित प्रश्न और उसके उत्तर, जो इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं पद से संबंधित वो प्रश्न और उसके उत्तर करवा रही हूँ। अति लघु उत्तरीय मतलब छोटे बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चंस और उससे थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन, ये तीनों दोनों ही प्रकार के क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगी एक एक पद का। तो एक पद का ही आज वीडियो है। देखिए जो पद है हम आपके पास में सामने है वो देखिए, उधो तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत सनेह तगाते, नाहिन मनु अर, अमन अनुरागी, पुरैन पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी, जोर जल मह तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी, प्रीति नदी में पाऊं न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अबला हम भौरी, गुड़ चाटी ज्यों पागी। बच्चों जैसे आप लोगों को पता है बोर्ड एग्जाम सब धीरे धीरे करीब आ रहे हैं, तो उससे संबंधित आप, आप लोगों को <clears throat> मेरे चैनल पर अच्छी से अच्छी तैयारी भी करवाई जाएगी और इससे संबंधित आपको हर तरह के वीडियो मिलेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए सबसे पहले हम इस जो आपके पास में पद दे रखा है उस पद का व्याख्या भी मैंने आपको करवा रखी है इसके अंदर। अगर आपको व्याख्या का ढूंढेंगे वीडियो तो आपको व्याख्या का भी समझ में आ जाएगा। तो हम सबसे पहले इसी पद से संबंधित प्रश्न उत्तर लेते हैं। तो देखिए अति लघु उत्तरीय है, यानी कि बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन है। उसमें सबसे पहला प्रश्न है आपके पास में, गोपियों द्वारा उद्धव को बड़भागी कहने में निहित व्यंग्य को स्पष्ट कीजिए। जो पंक्ति है ना, उधो तुम हो अति बड़भागी, तो इस पंक्ति में बड़भागी क्यों कहा है गोपियों ने उद्धव को, तो इसमें व्यंग्य क्या किया गया है, तो इसका उत्तर देखिए आपके पास में प्रश्न ऊपर दे रखा है, नीचे उत्तर दे रखा है वीडियो में, आप देखिए। तो गोपियां उद्धव से व्यंग्य करती हुई कहती हैं कि तुम कैसे भा-, भाग्यशाली हो, बड़भागी मतलब भाग्यशाली हो, जो श्री कृष्ण के निकट रहते हुए भी श्री कृष्ण से तुमने प्रेम नहीं किया। ये व्यंग्य है गोपियों का उद्धव के प्रति। प्रश्न दूसरा, उद्धव के व्यवहार की तुलना किससे की गई है, तो इसका उत्तर देखिए, उद्धव के व्यवहार की तुलना पानी के ऊपर तैरते हुए कमल के पत्ते और पानी में डूबी हुई तेल लगी गागर से की गई है। गागर मतलब होता है मटकी। मैं वो पंक्ति भी आपको बताती हूँ, वो पंक्ति है देखिए, पुरैन पात रहत ज्यों जल भीतर, तार रस देहना दागी, ज्यों जल महा तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी। तो इसमें उद्धव के व्यवहार की तुलना पानी के ऊपर तैरते हुए कमल के पत्ते, पुरानी पात, पुरानी पात मतलब कमल का पत्ता, जैस जिस प्रकार जल के भीतर रहता है लेकिन फिर भी वो उसके ऊपर पानी कोई अपना असर नहीं छोड़ता। इसी तरीके से ज्यों जल महा तेल की गागरी, जिस प्रकार से जल के अंदर तेल की गागरी, किसी घड़े के ऊपर तेल लगा करके जब आप उसके ऊपर रख देते हो तो उसके ऊपर पानी की एक बूंद भी आप अपना स्थान नहीं बना पाती। तो इसी प्रकार से जो उदय के व्यवहार की तुलना इन दोनों से की गई है, पानी के ऊपर तैरते हुए कमल के पत्ते से और पानी में डूबे हुई तेल की गगरी से। अब देखिए प्रश्न नंबर तीसरा, गोपियों ने उद्धव के विरक्त भाव को किन उदाहरणों द्वारा प्रस्तुत किया? गोपियों ने उद्धव के विरक्त भाव को, ठीक है, तो गोप उद्धव का विरक्त भाव को बताना है और किन उदाहरणों द्वारा प्रस्तुत किया है। तो इसका उत्तर देखिए, गोपियों ने उद्धव के विरक्ति भाव को जल के ऊपर तैरते हुए कमल के पत्ते, जो मैंने अभी आपको पंक्ति बताई है उसी के, और जल में पड़ी हुई तेल युक्त गागर के उदाहरणों द्वारा प्रस्तुत किया है कि उद्धव तो उनका व्यवहार इस तरीके से है, उनका उनका भाव इस तरीके से है, वो विरक्त रहते हैं, यानी कि प्रेम से विरक्त रहते हैं, प्रेम से अपने आप को दूर रखते हैं। तो जिस प्रकार से आ, कमल का पत्ता जल में रहते हुए जल से प्रेम नहीं करता, इसी प्रकार से और तेल लगी हुई गगरी जल को अपने ऊपर स्थान नहीं देती, इसी प्रकार से उद्धव ने भी कभी भी श्री कृष्ण के निकट रहते हुए उनसे प्रेम भाव नहीं किया। अब देखिए अंतिम पंक्तियों में गोपियों ने स्वयं को अबला और भोली क्यों कहा है? अंतिम पंक्तियों में देखो, अंतिम पंक्ति है आपके पास में पद की, सूरदास अबला हम भौरी भोरी गुड़ चांटी ज्यों पागी। इस पंक्ति में गोपियों ने स्वयं को अबला और भोली क्यों कहा है? तो अंतिम पंक्तियों में गोपियों ने स्वयं को अबला और भोली इसलिए कहा है क्योंकि वह प्रेम के परिणाम को जाने बिना कृष्ण से प्रेम कर बैठी, यही प्रेम अब उनके लिए पीड़ादायी बन गया है। अब देखिए प्रीति नदी में कौन सा अलंकार है? प्रीति नदी आपके पास में आता है पद की, देखिए इस लाइन में ये आ रहा है आपके पास में प्रीति नदी, यह है ना प्रीति नदी, इसमें प्रीति नदी में, प्रीति नदी में आपके कौन क्वेश्चन है कि प्रीति नदी में कौन सा अलंकार है? तो प्रीति नदी में अलंकार है आपके पास में रूपक। कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है, ये मैंने आपको बता दिया। प्रीति नदी में रूपक अलंकार है, कौन सा रूपक अलंकार है? तो यह हो गया आपके पास में। अब हम चलते हैं, चलिए <clears throat> आगे। ये हो गया आपके पास में अति लघुत्तरीय प्रश्न। अब हम चलते हैं थोड़े से बड़े प्रश्नों की ओर। लघु उत्तरीय प्रश्न, तो इसके अंदर देखिए आपके पास में तीन प्रश्न दे रखे हैं इसी पद से संबंधित। तो पहला प्रश्न है, गोपियों द्वारा उद्धव को बड़भागी क्यों कहा गया है और क्यों? गोपियों द्वारा उद्धव को बड़भागी कहा गया है, क्यों कहा गया है? इसका आपको आंसर थोड़ा बड़े में देना है।
ठीक है, पहले मैं आपसे प्रश्न पूछा था, गोपियों ने उद्धव को बड़भागी कहा है तो इसमें कौन सा व्यंग्य स्पष्ट किया है? यहाँ पर गोपियों ने बड़भागी कहा है तो क्यों कहा है, इसका उत्तर देखिए। गोपियों द्वारा उद्धव को बड़भागी इसलिए कहा गया है क्योंकि गोपियों ने श्री कृष्ण से प्रेम किया था। अब उन्हें श्री कृष्ण की विरह अग्नि में जलना पड़ रहा है। इसके विपरीत उद्धव किसी के प्रेम बंधन में बंधे ही नहीं, इससे उन्हें विरह वेदना न सहनी पड़ती है। इस कारण गोपियों ने उन्हें बड़भागी कहा है, यानी कि बड़ा भाग्यशाली कहा है। ये हो गया आपके पास में। दूसरा है, पुरैन पात और तेल की गागर का उदाहरण किस संदर्भ में किया गया और क्यों? पुरैन पात और तेल की गागर। तो बच्चों कई बार होता है कि बच्चों को पाठ पूरा समझ में आया हुआ होता है, अर्थ पूरा समझ में आया होता है, लेकिन वो उसकी लैंग्वेज नहीं बना पाते। तो लैंग्वेज आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से पढ़िएगा तो आपको समझ में आने लग जाएगी। देखिए, पुरैन पात और जल तेल की गागर का उदाहरण किस संदर्भ में दिया गया है? तो पुरैन पात और तेल की गागर का उदाहरण उद्धव की प्रेम संबंधी अनासक्ति भाव के संदर्भ में दिया गया है, यानी कि प्रेम के संबंध में अनासक्ति, यानी वो प्रेम नहीं करते, प्रेम से अनासक्त रहते हैं, प्रेम के पास भी नहीं जाते। इसका इसका कारण यह है कि देखिए इसका कारण यह है कि जिस प्रकार पुरैनी यानी कि कमल के पत्ते अथवा तेल लगी गागर पर पानी अपना प्रभाव नहीं छोड़ पाता है, ठीक उसी प्रकार श्री कृष्ण के अत्यंत समीप रहते हुए भी उद्धव उनके प्रेम से वंचित रहे और उनके प्रति अनासक्त रहे। इसलिए पुरैन पात और तेल की गागर का उदाहरण इस संदर्भ में दिया गया है। अब देखिए आपके पास में तीसरा प्रश्न है, गोपियों ने अपनी तुलना किससे की है और क्यों की है? तो गोपियों ने अपनी तुलना गुड़ से चिपटी चींटियों से की है, क्योंकि जिस प्रकार चींटियां गुड़ को नहीं छोड़ना चाहती हैं, ठीक उसी प्रकार गोपियां भी श्री कृष्ण को नहीं छोड़ना चाहती हैं। तो गोपियों ने अपनी तुलना की है चींटियों से। किससे की है? गुड़ से चिपटी चींटियों से। जिस प्रकार से गुड़ से चिपटी हुई चींटियां, चाहे उनकी जान चली जाए, लेकिन फिर भी वो गुड़ से चिपट करके अपनी जान दे देंगी, लेकिन वो उसको गुड़ को नहीं छोड़ेंगी। तो गोपियों ने अपनी तुलना ठीक उसी प्रकार से गुड़ से चिपटी हुई चींटियों से की है, क्योंकि वो गुड़ को नहीं छोड़ना चाहती हैं। इसी प्रकार श्री गोपियां भी श्री कृष्ण के प्रेम को नहीं छोड़ना चाहती हैं। तो ये हुए आपके केवल इस पद से संबंधित प्रश्न। तो आपके पास में सूरदास से संबंधित आपके पास में पाठ से तीन है, तीन पद हैं आपके पास में। पहला पद हो गया आपके पास में, दूसरा पद, तीसरा पद अभी बाकी है, शेष है। तो इन तीनों पदों के से संबंधित आपके पास में चार, सॉरी चार पद हैं आपके पास में किताब में। तो चार पाठ, चार, चारों पदों से संबंधित आपके पास में प्रश्न उत्तर, चारों पदों से संबंधित आपके प्रश्न उत्तर वीडियो अपलोड होंगे। तो इसलिए प्लीज़ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों को भी कहिए, शेयर भी कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें।